आज का डिश पंजाबी डिश है, dal makhani की। हर पंजाबी का ये dal makhani फेवरेट होता है। अक्सर पंजाबी रेस्टोरेंट या ढाबा जाते हैं तो वहाँ पे dal makhani ही ऑर्डर करते हैं और उसके साथ तो लच्छा पराठा या फिर नान हो जाए, मज़ा ही आ जाता है। तो आज मैं शेयर कर रही हूँ dal makhani की recipe. Welcome to my YouTube channel cooking with simmo. Dal makhani बनाने के लिए मैं यहाँ पे ली हूँ काली उड़द दाल जो 250 ग्राम है और राजमा ली हूँ जो 150 ग्राम है। क्योंकि ये पंजाबी डिश है तो पंजाबी डिश में हमें तो राजमा डालना ही डालना है। तो मैं इसे सोक करके 8 से 10 घंटे के लिए रख दी थी और अच्छे से वॉश कर लिए। अब लेंगे एक प्रेशर कुकर जिसमें हम डालेंगे उड़द की दाल और राजमा और भर भर के 4 से 5 कप पानी ऐड कर देंगे। अब इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। इन सबको डालने के बाद ढक्कन लगा दीजिए और 3 से 4 सीटी लगा दीजिए। देखिए ऐसे तो हर कुकर का सीटी अलग होता है, तो मेरे कुकर में 3 से 4 सीटी में हो जाता है। तो ये देखिए हमारा दाल जो है ना अच्छे से कुक हुआ है। आपको मैं एक बार प्रेस कर कर दिखा देती हूँ कि दाल जो है ना अच्छे से प्रेस हो रहा है, बहुत गर्म है तो सावधानी से कीजिएगा। राजमा भी अच्छे से कुक हुआ है। तो अब जिस भी स्पून से चला रहे हैं इसे, उसी स्पून से हल्का हल्का मैश कर लेंगे, या अगर आपके पास पोटैटो मैशर हो तो उससे हल्का सा मैश कर लेना। अब हम लेंगे एक कढ़ाई जिसमें हम डालेंगे 2 बड़ा चम्मच बटर। ये पंजाबी डिश है तो इसमें भर भर कर बटर जाता है। बटर मेल्ट हो जाए तो इसमें हम डालेंगे 1 बड़ा चम्मच लहसुन का पेस्ट। अगर आप बिना प्याज और लहसुन का बनाना चाहते हो तो यहाँ पे लहसुन को स्किप कर देना। और लहसुन को 30 टू 35 सेकेंड के लिए भून लेंगे। जब लहसुन को अच्छे से भून लेंगे तो अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच रेड कश्मीरी मिर्च पाउडर। और मिर्ची पाउडर डालने के बाद इसे भी 1 से 2 मिनट के लिए भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन जो है ना निकल जाए। अब हम इसमें डालेंगे टोमेटो प्यूरी। ये 2 टोमेटो की प्यूरी है, 2 टोमेटो को अच्छे से मैंने ग्राइंड कर लिया था। और टोमेटो प्यूरी के इतना भूनना ना कि साइड साइड से ऑयल रिलीज करने लगे। और हाँ, इसे ना लो फ्लेम पे भूनिएगा। अगर टमाटर अच्छे से नहीं भुनाया ना तो आपका dal makhani का टेस्ट बहुत ख़राब हो जाएगा। इतना हमें भूनना है कि जो टमाटर का खट्टापन हो ना वो गायब हो जाए, क्योंकि टमाटर का खट्टापन हमारे dal makhani का स्वाद को ख़राब करता है। तो इसी तरीके से हम इसे 3 से 4 मिनट के लिए भून लेंगे और ये जो टमाटर है ना, टमाटर का पानी एकदम सूख जाएगा और हमारा जो साइड से ऑयल छोड़ने लगेगा। तो अब हम इसमें डाल देंगे अपना जो दाल बनाकर रेडी किए थे वो। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जब हमारा दाल जो है मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाए तो अब हम इसे कवर कर देंगे और 8 से 10 मिनट के लिए कुक करेंगे। और हाँ, यहाँ पे ये मत सोचिएगा कि हम कवर करके छोड़ दें, बीच-बीच में आप इसे चलाते ज़रूर रहना।
नहीं तो वो नीचे की ओर बर्तन में चिपकना स्टार्ट हो जाएगा और इसका dal makhani का जो टेस्ट है ना वो ख़राब हो जाएगा। देखिए जैसे जैसे हमारा दाल कुक होगा ना वैसे वैसे ये थिक होते जाएगा। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे एक चम्मच नमक। नमक आपको ध्यान में रखते हुए डालना है, ये बात याद रखना कि आपने कुकर में भी इसे बॉईल करते समय नमक यूज़ किया था। और अपने क्वांटिटी और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक रखना। और फिर इसे कवर कर देंगे और कवर करने के बाद फिर दो से तीन मिनट के इंटरवल पर इसे चला लेंगे। और ये देखिए जैसे जैसे हमारा दाल अच्छे से कुक हुआ है ये वैसे ही थिक होता चला गया है। तो ये हमारा बिल्कुल dhabastyle हमें तैयार हो गया, बिल्कुल dhabastyle का टेस्ट आया है इसमें। अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा बटर ऐड कर देंगे। अब आप कहोगे कि इसमें ज़्यादा बटर हो गया, तो देखिए एक्स्ट्रा ऐड नहीं करना है, क्वांटिटी के अनुसार आप बटर ऐड करना। और पंजाबी डिश है तो पंजाबी लोग तो बटर खाने में शौकीन होते हैं और अक्सर पंजाबी डिश में घी और बटर एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जाता है। तो आप अपने अकॉर्डिंग बटर का क्वांटिटी मेंटेन कर लेना। अगर आप ज़्यादा बटर नहीं खाते हो तो बटर ज़्यादा मत डालना। पंजाब का फेमस डिश dal makhani dhabastyle में बनकर तैयार है। अब हाँ, इसके ऊपर हम थोड़ा सा ना क्रीम से गार्निश करेंगे। हाँ, यहाँ पे आप क्रीम भी ऐड कर सकते हो। अगर आपको मीठा और बिल्कुल ढाबा वाला टेस्ट चाहिए तो आप क्रीम ऐड कर देना। खाओ पियो और एंजॉय करो और कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you for watching this video. Please like and subscribe my channel. Thank you.